नमस्कार दोस्तों, लगातार भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। अब एक के बाद एक अलग अलग राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को झटके पे झटका लग रहा है। एक के बाद एक कई बड़े नेता और कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी की परेशानियां बढ़ाते हुए इस्तीफा देते हुए नजर आ रहे हैं। वो भी एक, दो, चार, पांच नहीं बल्कि सैकड़ों की तादाद में भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता पार्टी छोड़ रहे हैं और दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। जी हां, भारतीय जनता पार्टी के साढ़े तीन सौ कार्यकर्ताओं ने एक साथ पार्टी छोड़ दी। यही नहीं, भारतीय जनता पार्टी को त्रिपुरा में भी बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। कई भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता पार्टी से बगावत करते हुए दिख रहे हैं। जी हां दोस्तों, पूरे खबरों के बारे में आपको डिटेल से जानकारी देंगे। लेकिन आपको क्या लगता है, उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी टूटती जा रही है? क्या उत्तर प्रदेश चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से जीत मिलेगी या फिर अदर पार्टियों का दबदबा बढ़ेगा? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही घंटी बजाकर नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, बंगाल में mamatabanerjee की प्रचंड जीत के बाद से ही भारतीय जनता पार्टी को एक के बाद एक कई झटके लगते जा रहे हैं। कुछ दिन पहले ही भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता मुकुल राय अपने बेटे के साथ तृणमूल Congress में शामिल हुए थे, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी को बंगाल सहित त्रिपुरा में भी बड़ा झटका लगने की आशंका दिखाई दे रही है। जी आपको बता दें, तृणमूल Congress में मुकुल राय की घर वापसी के बाद भारतीय जनता पार्टी की लगातार परेशानियां बढ़ना शुरू हो गई हैं। अब यहां तक खबरें निकलकर सामने आ रही कि तृणमूल Congress के संपर्क में भारतीय जनता पार्टी के 25 से 30 विधायक संपर्क में हैं, जो तृणमूल Congress में शामिल हो सकते हैं। बताया जा रहा है कि तृणमूल Congress फिर से ज्वाइन करने के बाद मुकुल राय ने भारतीय जनता पार्टी के उन विधायकों से संपर्क करना शुरू कर दिया है जो तृणमूल से गए थे। इसके अलावा वो और भी भारतीय जनता पार्टी के विधायकों से संपर्क साध रहे हैं। वहीं हाल ही में सुभ्रांशु राय भी टीएमसी में शामिल हुए थे। उनका भी कहना है कि लगभग 25 से 30 भारतीय जनता पार्टी के विधायक तृणमूल में शामिल हो सकते हैं। साथ ही उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के दो सांसद भी तृणमूल में शामिल होने की इच्छा जाहिर कर चुके हैं। हालांकि इन नेताओं के तृणमूल में वापसी के कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन साढ़े तीन सौ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने गंगा जल छिड़क कर टीएमसी की सदस्यता ग्रहण की है। जी आपको बता दें, लगातार भारतीय जनता पार्टी से टीएमसी में नेता वापसी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता बड़ी संख्या में mamatabanerjee के नेतृत्व वाली टीएमसी में दोबारा शामिल होना चाह रहे हैं। टीएमसी में शामिल होने के लिए भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं का शुद्धिकरण गंगा जल छिड़क कर हो रहा है। आपको बता दें, बंगाल के बीरभूम जिले के सैथिया इलाके में साढ़े तीन सौ BJP कार्यकर्ताओं ने टीएमसी कार्यालय के बाहर धरना दिया।
सभी कार्यकर्ताओं का कहना था कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में जाकर बहुत बड़ी गलती की। धरना में उन्होंने मांग की कि उन्हें टीएमसी में शामिल किया जाए। आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं का यह धरना चार घंटे तक चला। चार घंटे तक चले इस हाई वोल्टेज ड्रामे के बाद इलाके के टीएमसी पंचायत प्रधान ने सभी कार्यकर्ताओं पर गंगा जल छिड़क कर उन्हें शुद्ध किया। फिर इसके बाद उन सभी 350 भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को पार्टी की सदस्यता दिलाई। इसके लिए भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता काफी उत्साहित दिखे। हालांकि बात सिर्फ कार्यकर्ताओं की ही नहीं है, बल्कि बंगाल में भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता भी इसी कतार में पार्टी की हार के बाद नजर आते हुए दिख रहे हैं। टीएमसी में शामिल होने वाले सभी भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं का यह कहना था कि यह धरना और अनशन तब तक नहीं हटेगा जब तक इन सभी को टीएमसी में वापस शामिल नहीं किया जाता। इन सभी ने धरना के दौरान अपने हाथों में प्ले कार्ड भी लिया था, जहां भारतीय जनता पार्टी में शामिल होना इस प्ले कार्ड के जरिए बताया गया और टीएमसी और mamatabanerjee को महान बताया गया था। हालांकि यह पहला मौका नहीं है। कुछ दिन पहले ही बीरभूम में भी भारतीय जनता पार्टी के 50 से ज्यादा कार्यकर्ताओं ने टीएमसी में शामिल होने की जीत पकड़कर टीएमसी दफ्तर के बाहर धरना दे दिया था, जिसके बाद उन सभी को तृणमूल Congress में वापसी कराई गई थी। अब ये नया ट्रेंड बंगाल में शुरू हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता धरना देकर तृणमूल Congress में वापसी कर रहे हैं। हालांकि इस कतार में बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता भी शामिल हैं। हालांकि mamatabanerjee भारतीय जनता पार्टी से तृणमूल में वापसी करने वालों को लेकर पहले भी कई बातें कह चुकी हैं। mamatabanerjee ने साफ करते हुए कहा था कि किन लोगों की घर वापसी हो सकती है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कहा था कि चूंकि जिन्होंने टीएमसी के साथ गद्दारी की है उन्हें पार्टी में नहीं वापसी लिया जाएगा, बाकी लोगों की घर वापसी हो सकती है। हालांकि इसको देखते हुए यह माना जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी में अंदरूनी कलह मचा हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के बंगाल प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय भी भारी विरोध का सामना कर रहे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी कार्यालय के सामने ही कैलाश विजयवर्गीय के go back TMC setting master के पोस्टर भी लगे थे। पार्टी के भीतर मचे घमासान का फायदा अब टीएमसी को पूरी तरीके से मिलता हुआ नजर आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें यही नहीं समाप्त होती हैं। अब भारतीय जनता पार्टी को त्रिपुरा में भी नेताओं के टूटने का डर सताने लगा है। जी हाँ, सूत्रों से ऐसी खबर निकलकर सामने आई कि भारतीय जनता पार्टी के तेरह शीर्ष नेता टीएमसी में शामिल हो सकते हैं। आपको बता दें, त्रिपुरा में भारतीय जनता पार्टी के भीतर अब गुटबाजी तेज होने और दरार बढ़ने की खबर निकलकर सामने आ रही है। अब इसका फायदा उठाने के लिए तृणमूल Congress पूरी तरह से जुट गई है। जी आपको बता दें, त्रिपुरा टीएमसी अध्यक्ष आशीष लाल सिंह की माने तो राज्य की राजनीति में जल्द ही एक बड़ा बदलाव होने की संभावना है। त्रिपुरा टीएमसी के अध्यक्ष आशीष लाल ने बताया कि भारतीय जनता पार्टी के करीब तेरह शीर्ष नेता और चार माकपा नेता टीएमसी के साथ बातचीत कर रहे हैं। उनका कहना है कि लगभग तेरह भारतीय जनता पार्टी नेता और चार माकपा नेता, जिनमें पूर्व मंत्री भी शामिल हैं, हमारे साथ बातचीत कर रहे हैं। हमारे पार्टी प्रमुख mamatabanerjee यह तय करेंगी कि किसे पार्टी में शामिल किया जाए। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि भाजपा और माकपा के कई शीर्ष नेता टीएमसी में शामिल होंगे। हालांकि उन्होंने यह भी साफ किया कि शायद एक सप्ताह के भीतर ये सभी नेता टीएमसी में शामिल हो सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ यह भी बताया जा रहा है कि टीएमसी के राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी और पार्टी के शीर्ष नेता मुकुल राय, जो कि हाल ही में भारतीय जनता पार्टी छोड़ टीएमसी में वापसी कर चुके हैं, जल्द ही त्रिपुरा का दौरा करने की संभावना बताई जा रही है। आशीष लाल सिंह का कहना है कि त्रिपुरा में लोग मुकुल राय की यात्रा का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। यह निश्चित है कि मुकुल राय के दौरे के बाद कई बड़े बदलाव की संभावना है। उन्होंने कहा है कि भाजपा और माकपा के बड़ी संख्या में कार्यकर्ता पहले ही टीएमसी में शामिल हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में बड़ी बगावत की आशंका दिखाई दे रही है। हालांकि इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी अब बड़े नेताओं को इसकी जिम्मेदारी सौंप दी है कि त्रिपुरा में किसी प्रकार की टूट न हो। वहीं आपको बता दें, लगातार पश्चिम बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ दिल्ली में राष्ट्रपति से लेकर गृह मंत्री तक से मुलाकात कर रहे हैं। अब इस मुलाकात को लेकर mamatabanerjee ने गवर्नर पर तंज कसा है। तंज कसते हुए कहा कि बच्चे को मनाकर चुप कराया जा सकता है पर बूढ़े को नहीं। जी आपको दे दें, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamatabanerjee ने राज्यपाल जगदीप धनखड़ की नई दिल्ली यात्रा पर कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा कि एक बच्चे को मनाकर चुप कराया जा सकता है, लेकिन एक वृद्ध व्यक्ति को मनाकर चुप नहीं कराया जा सकता है। mamatabanerjee ने यह भी कहा कि उन्होंने राज्यपाल को राज्य से वापस बुलाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीन बार पत्र लिखा है। राज्यपाल को केंद्र का व्यक्ति बताते हुए mamatabanerjee ने राजधानी दिल्ली में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और अन्य केंद्रीय मंत्रियों के साथ उनकी बैठक पर अधिक टिप्पणी करने से परहेज किया। उन्होंने कहा कि मैं क्या कह सकती हूँ, एक बच्चे को मनाकर चुप कराया जा सकता है, इस मामले में बोलना चांदी है, मौन रहना सोना है। हालांकि राज्यपाल को हटाए जाने संबंधी अटकलों के बारे में मीडिया में आई खबरों के बारे में पूछे जाने पर mamatabanerjee ने कहा कि उन्हें इस तरह की किसी भी घटनाक्रम की जानकारी नहीं है। उन्होंने कहा कि मुझे कैसे पता लगेगा, जब राज्यपाल की नियुक्ति होती है तो राज्य सरकार से सलाह ली जाती है। हालांकि इस मामले में ऐसा नहीं किया गया। मैं प्रधानमंत्री को दो या तीन बार पत्र लिखकर राज्य से उन्हें वापस बुलाए जाने की मांग की है।